Hello and welcome to Jam Chem YouTube channel. आप सभी स्टूडेंट्स का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। तो जो भी स्टूडेंट्स हरियाणा में पीजीटी केमिस्ट्री के लिए वेट कर रहे थे, तो फाइनली पीजीटी केमिस्ट्री की वैकेंसी आ चुकी है हरियाणा के अंदर एंड और सब्जेक्ट्स की भी आई है। तो हम बेसिकली बात करेंगे पीजीटी केमिस्ट्री की। हालांकि जितनी वैकेंसी आनी चाहिए थी उतनी वैकेंसीज नहीं आई हैं, कम आई हैं, कोई बात नहीं, जितनी आई है एक बार उन्हीं से अपने को काम चलाना पड़ेगा। तो पीजीटी केमिस्ट्री की वैकेंसीज आई है हरियाणा स्टेट के अंदर। तो क्या एलिजिबिलिटी है, कब पेपर होगा, सारा डिस्कशन करेंगे, कितनी वैकेंसीज आई हैं इस वीडियो में, ठीक है। तो Haryana public service commission HPSC के द्वारा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है एंड आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर भी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो ये देखिए, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी कि PGT in various subject for rest of Mewat cadre. तो पहली नोट करने वाली बात यह है कि केमिस्ट्री की वैकेंसी सिर्फ और सिर्फ मेवात कैडर के लिए आई है, रेस्ट ऑफ हरियाणा के लिए नहीं आई है। मेवात कैडर का मतलब यह होगा कि मेवात के अंदर ही आपकी ड्यूटी आएगी। हो सकता है जब आप लग जाएंगे उसके बाद फ्यूचर में हो सकता है कि चेंज हो जाए, लेकिन फिलहाल एमएससी केमिस्ट्री मतलब सॉरी पीजीटी केमिस्ट्री की वैकेंसी सिर्फ और सिर्फ मेवात कैडर के लिए आई है। And number of vacancies Mewat cadre के हिसाब से तो ठीक है, बट रेस्ट ऑफ हरियाणा में कोई भी वैकेंसी देखने को नहीं मिली पीजीटी केमिस्ट्री की, ठीक है। तो मेवात कैडर के लिए ये वैकेंसीज आई हैं। पब्लिकेशन 19 नवंबर को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ठीक है। एंड 21 नवंबर से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। 21 नवंबर से आप फॉर्म फिल कर पाएंगे एंड 12 दिसंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। 12 दिसंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ये देखने वाली बातें होगी, ठीक है। वैकेंसीज देख लेते हैं, टोटल कितनी वैकेंसीज है। काफी छोटा दिख रहा होगा यहाँ पे, मैं बता देता हूँ। केमिस्ट्री सब्जेक्ट की अगर हम बात करें पीजीटी केमिस्ट्री के लिए, टोटल 38, 38 वैकेंसी है, 38 टोटल है, जिसमें सभी कैटेगरीज आ जाती हैं। तो 21 वैकेंसीज है जनरल कैटेगरी के लिए, 38 में से 21 वैकेंसी है जनरल कैटेगरी के लिए, 7 वैकेंसी है एससी के लिए, बीसीए के लिए 4 वैकेंसी है, बीसीबी के लिए 2 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए 4 वैकेंसी है। उसके बाद फीमेल कैंडिडेट की अगर आप बात करेंगे तो 7 वैकेंसी जनरल फीमेल के लिए रहेंगी, 2 वैकेंसी, एक, ये इस तरीके से कुल मिला के सिर्फ और सिर्फ 38 वैकेंसीज है सारी कैटेगरी को मिला के। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं एंड जनरल के अंदर आते हैं तो 21 वैकेंसीज आपके लिए रहेंगी। अगर आप किसी अदर स्टेट से हैं तो भी आपके लिए 21 वैकेंसीज ही रहेंगी, चाहे आपकी कोई भी कैटेगरी क्यों ना रही हो, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से वैकेंसीज हैं PGT chemistry for Mewat cadre, ठीक है। अब आगे बात करते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या है, कौन स्टूडेंट्स है जो कि ये फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपके पास एमएससी इन एमएससी केमिस्ट्री में हो या फिर बायोकेमिस्ट्री में हो, कम से कम 50% मार्क्स आपके होने चाहिए एमएससी के अंदर।
बीएड आपने की हुई होनी चाहिए, BEd bachelor degree in education, BEd आपने की हुई होनी चाहिए तो आप एलिजिबल होंगे। उसके बाद मैट्रिक तक आपके पास हिंदी और संस्कृत का होना जरूरी है। अगर मैट्रिक में नहीं है तो टेन प्लस टू में हो, बीए में हो, एमए में, कहीं ना कहीं हिंदी या संस्कृत एक सब्जेक्ट आपका होना जरूरी है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो अदर स्टेट्स वाले बहुत सारे कम स्टूडेंट्स के पास देखने को मिलेगा वो है आपका certificate of having qualified H TET, Haryana teachers eligibility test, जो अभी होगा दिसंबर के अंदर इस साल का। तो एच टेट क्वालिफाई होना जरूरी है। अगर आपके पास एमएससी है, बीएड है, ये भी है, अगर आपके पास एच टेट क्वालिफाइड नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। इसीलिए हरियाणा के अंदर एच टेट कंडक्ट करवाया जाता है और बहुत सारे बच्चे उसकी प्रिपरेशन भी करते हैं। अभी होने वाला है एच टेट बहुत जल्दी, ठीक है। तो ये कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, बहुत ही मतलब आपको काफी ध्यान रखना पड़ेगा। उसके बाद बहुत अच्छी बात यह है कि एग्जाम डेट भी अनाउंस कर दी गई है नोटिफिकेशन के अंदर, ये बहुत बढ़िया बात है। तो यहाँ पे देखिए डेट ऑफ एग्जामिनेशन सेकंड या थर्ड वीक फरवरी 2023 का जो फरवरी मंथ रहेगा उसके सेकंड या थर्ड वीक के अंदर आपका एग्जाम कंडक्ट करवा लिया जाएगा, जिसे आप पीजीटी स्क्रीनिंग बोल देते हैं, वही एग्जाम होगा। देखिए एचटेट क्वालिफाई होने के बाद सिर्फ आप एलिजिबल होते हो फॉर्म फिल करने के लिए। अब आपका सिलेक्शन डिपेंड करेगा जो रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा एचपीएससी के द्वारा, उसमें अगर आप टॉप करते हैं, उसमें आप ज्यादा स्कोर करते हैं तो ही आप सिलेक्ट हो पाएंगे, है ना। तो बहुत सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है। उसके बाद अगर बात करें भाई एप्लीकेशन फॉर्म अगर आप फिल करना चाहते हैं, मेल कैंडिडेट है जनरल कैटेगरी से including dependent son of ex serviceman, तो वन थाउजेंड रुपीज लगेंगे, है ना। फीमेल कैंडिडेट के लिए टू फिफ्टी रुपीज लगेंगे। S C B C A B C B C है तो टू फिफ्टी रुपीज लगेंगे। ये कोई ज्यादा बड़ी बात रहेगी नहीं समझाने वाली। उसके बाद देखिए ये एक पॉइंट मुझे काफी बढ़िया लगा, अच्छा लगा, इसलिए मैंने इसको नोट भी डाउन किया पूरे नोटिफिकेशन में। ज्यादा कुछ बताने के लिए है नहीं, सिलेबस अभी जारी किया नहीं है, पेपर पैटर्न अभी जारी किया नहीं है। एचपीएससी क्या करता है ना, पहले नोटिफिकेशन जारी कर देता है, उसके बाद वो जो है एग्जाम पैटर्न को बताएगा एंड सिलेबस को बताएगा बाद में जाके। अभी कुछ नहीं पता, ठीक है ना, अभी कुछ नहीं पता, नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। हालांकि इलेवन ट्वेल्थ से लेके एंड बीएससी की केमिस्ट्री ही आपसे पूछी जाएगी, उसके अलावा हरियाणा जीके रीजनिंग वगैरह वो तो होंगे। सब्जेक्ट की अगर आप बात करेंगे केमिस्ट्री के तो वो इलेवन से लेके आपका बीएससी और थोड़े बहुत एमएससी लेवल तक की चीजें पूछी जाएंगी। ये एक पॉइंट है जो आप, आप इसको देखिए किस तरीके से समझेंगे, मैं भी कोशिश करता हूं समझाने की। A person who has passed STAT या फिर HTET without the qualification of B.Ed, भाई ऐसा कोई जिसने एचटेट को पास कर लिया है, बीएड की डिग्री, क्या होता है ना, आप अगर बीएड सेकंड ईयर में है तो भी आप एचटेट का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, तो भी आप एचटेट का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं सेकंड ईयर वाले, बीएड सेकंड ईयर वाले, ठीक है। तो अगर उनका बाई चांस मान लेते हैं कि एचटेट क्वालिफाइड हो गया, अभी बीएड तो नहीं हुई उनकी, क्वालिफाइड हो गया, before the notification of these rules, before the notification of these rules shall be considered eligible for the post of PGT in the case of direct recruitment. मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा बहुत जो मेरा मानना हो सकता है कि टोटली गलत हो, वो ऐसा है कि अगर आप बीएड फाइनल ईयर में हैं और आपका एचटेट क्वालिफाई हो चुका है तो मे बी आप अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल कर सकते हैं, लेकिन वो एचटेट इस नोटिफिकेशन से पहले ही क्लियर हो, ऐसा ना हो कि भाई बाद में क्लियर हुआ हो, इस नोटिफिकेशन से पहले, जहां तक मुझे समझ में आया। बाकी भाई मैं कंफर्म नहीं कह सकता इस पॉइंट को लेके, आप किसी और, और बाकी नोटिफिकेशन में तो मुझे यही समझ में आया। ज्यादा जानकारी के लिए आप एचपीएससी के नंबर पे कांटेक्ट करके जानकारी ले लीजिएगा कि इस पॉइंट को समझाइए, इसका मीनिंग क्या है। उसके बाद बात आती है भाई जिसके लिए सब कुछ आप करेंगे, वो है सैलरी। और नो डाउट जबरदस्त सैलरी है, ग्रुप बी की पोस्ट है, ठीक है। तो ये ग्रुप बी की पोस्ट में आती है, बहुत ही टॉप पोस्ट है, मान के चलेंगे पीजीटी केमिस्ट्री या फिर पीजीटी और किसी के लिए। अगर आप पीजीटी केमिस्ट्री की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हरियाणा वाला पीजीटी भी हो गया, अगर आप एचटेट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अगर आप केवीएस, एनवीएस किसी प्रकार के पीजीटी की भी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं जिसका नाम है PadhRe-IIT JAM। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। Thank you.